अलो व्लकम फ्रेंड़्स माइस्कूइल में या फिर एस्कूइल सरवर मैंजमेंट, स्टूडियो की बात करें या फिर MICROSOPT ACCESS की बात करें तो इसमें वैरक्यर में और टेक्स्ट में काफी ज़्यादा स्टूइंट्स को यह यहां से जाते हैं और यहां से जाने क वाद हम यहां पर query design पर जाते हैं, query design पर जाने कवर्च यहां से SQL पर चले चलेंगे, तो यह SQL open हो चुका है, अब यहां पर जो हम काम करेंगे, अब उसमें रिखिएगा ध्यान से जरा, यहां पर समझने वाली बात है, जैसे हम अगर table create करते हैं, तो हम simply लिखते हैं, create table का नाम दे देते हैं, ऐसा ही हम SQL, MySQL में भी करते हैं, SQL Server Management Studio में भी, सेम प्रक्रिया यही होती है, तो यहां table का नाम मैं दे देता हूँ, like student, student T कर देते हैं, table के दिए, तो यह होगी, आप bracket को open करते हैं, यहां पर अब आपको जो भी देना है, यहां पर जैसे name of student देना है, तो name underscore of underscore student, यह दे दिया हमने, और इसका data type यहां पर mention करा, where care, तो ध्यान देजेगा, where care लिखा और अगर नाम की size, यहां पर name जो हमने लिया है, name of student जो लिया है, अगर इसकी size 5 होनी चाहिए, तो 5 ही होनी चाहिए, यहां पर where care में criteria क्या दे दिया, 5 दे दिया, तो इसका मतलब कि 5 से अधिक character आप लिखे नहीं पाऊँगे, अब ही मैं इसका demo दिखाता हूँ आपको, अब दिखिए, यहां पर मैं क्या करता हूँ, यहां पर मैं देता हूँ city, तो यहां city का name आएगा, और city का name में क्या देता हूँ, text दे दिया, तो text में कोई limitation set नहीं है, इतना ही आपको देना है, अब यहां से terminate करिए, और terminate करके query को run कर देगे, तो जैसे ही run करेंगे, तो यहां student की table बन करके आ जाएगी, इस table की कोई जरुवत नहीं, तो इसको हम delete कर देता है, यहां से, यह जो पहले table बन के आया था, तो यह बन गया, तो अभी यह student की table बन गई है, तो यहां पर five हमने size रखा है, तो क्या हम five से ज़्यादा character का नाम लिख सकते हैं, जैसे मालिज यह, मैं यहां पर नाम लिखता हूँ, मौहन सिंग, तो यह देखिए, आगे सिंग जैसे लिखने जाता हूँ, तो यह मैं unable to type, नहीं type कर पा रहा, लेकिन यही city की बात करें, तो city में यहां पर मैं लिखना चाहता हूँ, like suppose कीजिए, यहां पर लिखना है, एहमदाबाद, एहमदाबाद, तो यह देखिए, यह पूरी city का नाम, अब इसमें तो कुछ दिया रही गया ऐसा, कि इतने characters ही होने चाहिए, तो यहां पर जितना चाहिए, उतना आप जिस त चाहिए, यह तो accept कर जाएगा, लेकिन यही रवी कुमार लिखना हो तो यह नहीं accept करेगा, पांच character से ज्यादा यह accept नहीं करेगा, और space भी include रहता है, यह भी याद रखिएगा, space भी include रहेगा, अब यहां पर D, E, O, R, I, E, देवरिया देदिया, यहां देवरिया कितने character यहां पर तेवरिया हम देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे करेक्टर है, तो यहां पर तो accept कर जाएगा, लेकिन यहां पर अगर बात करें, जैसे मालीजी यहां पर लिखना है गौरो सिंग, तो यहां गौरो लिखा, तो गौरो भी नहीं लिखेगा यह, क्यो फिर कहां देपाएंगे, नहीं देपाएंगे, यहां पर एक बार रीफ्रेश करते हैं, तो यह रीफ्रेश कर दिया हमने, अब यहां पर जाएंगे, तो यह देखिए, यहां पर यह नहीं लिख पाएंगे हम, उमीद करता हूँ कि बात आपके समझ में आई होगी, ठीक है, और ये चीज़ क्लियर हो गई है क्लियर है न? ओके